तो जिस तरह से आपको पता है हमारे पास react js की लेक्चर सीरीज चल रही है और आज की इस लेक्चर के अंदर हम बात करने वाले हैं Binding Event Handlers. तो ये हमारा पार्ट नंबर 19 होगा और मैं हूं आपका सर मोहम्मद आदिल और अब हम अपना लेक्चर स्टार्ट करते हैं। तो भाई यहाँ पे देखो, Binding Event Handlers के कॉन्सेप्ट को कवर करने से पहले, मतलब इस लेक्चर से पहले कुछ प्री रिक्विजिट्स हैं, मतलब कुछ चीज़ें हैं जो आपको कवर करना लाजमी है, उसी के बाद आपको ये वाला आज का लेक्चर समझ में आएगा। तो वो कौन-कौन से प्री रिक्विजिट्स हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। देखो, सबसे पहला कॉन्सेप्ट आपको आना चाहिए this keyword in javascript, ठीक है, कि javascript के अंदर जो this keyword का कॉन्सेप्ट है वो क्या होता है, किस तरह से काम करता है, ये आपको पता होना चाहिए। और फिर कंस्ट्रक्टर इन react, मतलब कंस्ट्रक्टर react में किस तरह से काम करता है। वैसे तो कंस्ट्रक्टर javascript का कॉन्सेप्ट है, लेकिन react में किस तरह से काम करता है इसको हमने अपने प्रीवियस लेक्चर्स में देखा था। इसकी वीडियो भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहां से जाके इसको कवर कर सकते हो। थर्ड, आपको पता होना चाहिए सुपर कीवर्ड के बारे में, जो कि एक javascript का कॉन्सेप्ट है। तो हमने कंस्ट्रक्टर और सुपर कीवर्ड को एक ही वीडियो के अंदर हमने कवर किया था, जो कि हमने react प्लेलिस्ट के अंदर बनाई हुई है, तो वहां से जाके आप इन दोनों को कवर कर सकते हो। और फिर चौथा कॉन्सेप्ट है स्टेट इन react, ये भी हमारी प्लेलिस्ट के अंदर मौजूद है। और फिर आ जाता है हमारे पास Event Handling in React, जो कि हमने लास्ट लेक्चर के अंदर कवर किया था। तो मतलब देखो, अगर ये पांच चीजें आपको नहीं पता, ठीक है, या फिर इन पांचों चीजों का आपको कॉन्सेप्ट नहीं है, तो आपको ये लेक्चर समझ आने में थोड़ी सी दिक्कत का सामना होगा। तो मैं रिकमेंड करूंगा पहले ये कॉन्सेप्ट कवर कर लो, उसके बाद आप इस लेक्चर के ऊपर आओ, क्योंकि देखो आज का जो हमारा लेक्चर है वो है Binding Event Handlers. इसका मतलब इस कॉन्सेप्ट को समझने के लिए पहले आपको इवेंट हैंडलिंग का कॉन्सेप्ट लाजमी आना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे Event Handlers को बाइंड करने की बात हो रही है, सही है। तो सबसे पहले मैं आता हूँ अपने विजुअल स्टूडियो कोड में, इसका प्रैक्टिकल आपको करके दिखाता हूँ, उसके बाद इसकी आगे की थ्योरी को हम कवर करेंगे, सही है। तो मैं आता हूँ अपने विजुअल स्टूडियो कोड में, ठीक है। तो यहाँ पे देखो आपको पता है न्यू ऐप के ऊपर हम काम कर रहे हैं और यहाँ पे ये इंडेक्स डॉट js वाली फाइल है, लेकिन मैं यहाँ पे अब एक फ्रेश कंपोनेंट बनाता हूँ, ठीक है, बिल्कुल एक फ्रेश कंपोनेंट बनाता हूँ। तो यहाँ पे देखो एस आर सी का फोल्डर है, इसके ऊपर मैं राइट क्लिक करता हूँ, न्यू फाइल लेता हूँ। तो देखो इस फाइल का नाम मैं यहाँ पे रख देता हूँ binding event, binding event dot J S, ठीक है, ये मैंने इस फाइल का नाम रख दिया, एंटर करते हैं। तो यहाँ पे देखो ये जो कंपोनेंट होगा ना, ये क्लास कंपोनेंट होगा, ये फंक्शनल कंपोनेंट नहीं होगा, क्योंकि आपको पता है कंस्ट्रक्टर और ये जो सुपर कीवर्ड का कॉन्सेप्ट है ये हम क्लास के अंदर यूज करते हैं, फंक्शनल कंपोनेंट के अंदर नहीं, ठीक है। तो देखो यहाँ पे शॉर्टकट क्या है, R C C, R C C मतलब react क्लास कंपोनेंट। तो यहाँ पे लिख के मैं इसको एंटर करता हूँ।
तो ये देखो ये हमारे पास इंपोर्ट भी हो गया, यहाँ पे देखो एक्सपोर्ट भी हो गया, और जो हमारी कंपोनेंट क्लास होती है जो कि पेरेंट क्लास होती है वो भी यहाँ पे देखो इनहेरिटेंस हो गई है। तो यहाँ पे देखो ये जो कंपोनेंट है, मैं कहता हूँ कि भाई ये हमारे पास एक बटन हमें रिटर्न करके देगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो यहाँ पे मैं एक बटन बनाता हूँ, ठीक है, और इस बटन के अंदर मैं यहाँ पे क्या देता हूँ क्लिक, ठीक है, और इस बटन की जो टाइप होगी, ठीक है, इस बटन को टाइप मैं यहाँ पे क्या देता हूँ बटन ही इसकी टाइप कर देते हैं, सही है। मतलब देखो मैंने एक सिंपल सा बटन बनाया, उसके अंदर टेक्स्ट क्या शो होगा, हमें क्लिक शो होगा, ठीक है। और अब इस कंपोनेंट को अगर मैं अपनी इंडेक्स डॉट js वाली फाइल में कॉल करता हूँ, ठीक है, तो यहाँ पे देखो मैं इसी लाइन को यहाँ से कॉपी करते हैं नीचे, और मैंने अपनी इस फाइल का क्या नाम रखा है, ये जो मैंने कंपोनेंट बनाया इसका मैंने नाम रखा है बाइंडिंग इवेंट, ठीक है, और इसी नाम से मैं इसका एलियस भी बना देता हूँ यहाँ पे, ठीक है, इंपोर्ट के बाद, सही है। तो अब मैं इसको कॉल करता हूँ यहाँ पे, ठीक है। देखो ये जो मेरा रेंडर मेथड है, ठीक है, इसके अंदर मैं यहाँ पे इसको मैं कॉल कर लेता हूँ, सही है। तो मतलब ये जो कंपोनेंट है जो कि एक बटन हमें यहाँ पे अभी रिटर्न करके दे रहा है, उसको मैंने यहाँ पे क्या करवा दिया, डिस्प्ले करवा दिया। तो अगर मैं अपने ब्राउजर पे आऊँ, ठीक है, तो यहाँ पे देखो ये आपको बटन नजर आ रहा है, ठीक है, लेकिन देखो ये बटन अभी कहाँ पर है, ये टॉप लेफ्ट साइड पर है। तो मैं क्या करता हूँ, इसको सेंटर में लाने के लिए देखो ये जो react डॉट स्ट्रिक्ट मोड है इसको मैं फिलहाल हटा देता हूँ, इसकी हमें अभी ज़रूरत नहीं है। मैं यहाँ पे एक डिव क्रिएट करता हूँ और डिव के अंदर ये जो मेरा कंपोनेंट है मैं इसको कॉल करता हूँ, सही है, और शिफ्ट अल्ट एफ करके मैं इसको ब्यूटीफाई कर देता हूँ। और अब इसके ऊपर मैं एक क्लास अप्लाई करता हूँ, ठीक है, जिसका नाम है ऐप, ठीक है। तो देखो जो ऐप क्लास है, ठीक है, ये कहाँ से आ रही है, ये आ रही है आपके पास, ये रहा इंडेक्स डॉट सी एस एस, इसके अंदर ये वाली क्लास मौजूद है। तो जैसे ही मैं इसको सेव करता हूँ और ब्राउजर पे आता हूँ तो ये देखो हमारा बटन सेंटर में आ गया, ठीक है। देखो अब मैं क्या करता हूँ, मैं आता हूँ अपने यहाँ पे क्लास कंपोनेंट में और मैं यहाँ पे एक कंस्ट्रक्टर बनाता हूँ, ठीक है। कंस्ट्रक्टर उसी तरह से बनाएंगे जिस तरह से हमने अपने प्रीवियस लेक्चर्स के अंदर देखा था, सही है। कंस्ट्रक्टर आ गया और कंस्ट्रक्टर के अंदर सबसे पहले मैं अपने पेरेंट कंस्ट्रक्टर को कॉल करूंगा इस सुपर कीवर्ड की मदद से। मतलब देखो ये जो कंस्ट्रक्टर है ये चाइल्ड कंस्ट्रक्टर है। सुपर कीवर्ड क्या करेगा, हमारा जो पेरेंट क्लास है, ठीक है, जिसका नाम है कंपोनेंट, उसके कंस्ट्रक्टर को यहाँ पे कॉल करेगा। और अब यहाँ पे मैं एक स्टेट डिफाइन करता हूँ उसी तरह से जिस तरह से हमने प्रीवियस लेक्चर में देखा था। तो यहाँ पे मैं कहता हूँ दिस डॉट स्टेट, ठीक है, फिर इज इक्वल टू और फिर यहाँ पे कर्ली ब्रैकेट बना के इसकी मैं बॉडी बना लेता हूँ। और इसके अंदर फॉर एग्जांपल मैं एक नेम स्टोर करता हूँ और नेम मैं अपना स्टोर कर देता हूँ आदिल। तो देखो यहाँ पे मैंने क्या किया, एक स्टेट बनाई और स्टेट किसके अंदर बना रहा हूँ, कंस्ट्रक्टर के अंदर बना रहा हूँ। और आपको याद होगा हमने कंस्ट्रक्टर की डेफिनेशन में ये भी देखा था कि कंस्ट्रक्टर हम क्यों यूज करते हैं, स्टेट ऑब्जेक्ट को इनिशियलाइज करने के लिए यूज करते हैं react के अंदर, ठीक है। तो देखो अब मैं क्या करता हूँ, अब मैं इसी स्टेट को, ये जो मैंने वेरिएबल बनाया है, प्रॉपर्टी बनाई है, इसको मैं यहाँ पे एक्सेस करता हूँ अपने बटन के ऊपर। तो देखो मैं यहाँ पे एच वन लिखता हूँ और मैं इसके अंदर यहाँ पे कर्ली ब्रैकेट ऑन करता हूँ एक्सप्रेशंस को, और यहाँ पे मैं कहता हूँ दिस डॉट स्टेट, और फिर स्टेट के अंदर हमारे पास प्रॉपर्टी है जिसका नाम है नेम, सही है। शिफ्ट अल्ट एफ करके इसको ब्यूटीफाई करते हैं, ठीक है। तो देखो अब जो भी मैंने यहाँ पे स्टेट के अंदर ये नेम सेट किया है आदिल, वो मुझे यहाँ पे नज़र आ जाएगा। तो इसको सेव करते हैं, ब्राउजर पे आते हैं, तो ये देखो बटन के ऊपर आपको क्या नज़र आ रहा है, आदिल नज़र आ रहा है। लेकिन अब मैं कह रहा हूँ कि जैसे ही मैं इस बटन के ऊपर क्लिक करूंगा तो इसकी स्टेट चेंज हो जाए और आदिल से फॉर एग्जाम्पल कुमार हो जाए, ठीक है। तो उसके लिए मैं क्या करूंगा, उसके लिए यहाँ पे देखो ये जो मैंने कंस्ट्रक्टर बनाया, इस कंस्ट्रक्टर के बाद मैं एक अपना कस्टम फंक्शन बनाता हूँ, ठीक है, और मैं उसका नाम यहाँ पे रख देता हूँ हैंडल इवेंट, ठीक है। मैं इसका नाम रख देता हूँ यहाँ पे हैंडल इवेंट, और इस हैंडल इवेंट के अंदर मैं क्या करूँगा, अपनी स्टेट को अपडेट करूँगा। किस तरह से, देखो दिस डॉट, और यहाँ पे हमारे पास एक फंक्शन यूज होता है, मेथड यूज होता है जिसका क्या नाम है, सेट स्टेट, ठीक है, और इसके पेरेंथीसिस, और पेरेंथीसिस के अंदर मैं यहाँ पे कर्ली ब्रैकेट ऑन करूंगा और इसके अंदर मैं यहाँ पे नेम चेंज कर देता हूँ। जिस तरह मैंने बताया मैं आदिल के बजाय यहाँ पे क्या कर देता हूँ, कुमार। मतलब देखो मैं करूँगा क्या, फर्स्ट टाइम हमें ये स्टेट नज़र आ रही है ना, मतलब ये नेम नज़र आ रहा है जिसका क्या नाम है, आदिल। लेकिन मैं कह रहा हूँ कि भाई जैसे ही मैं इस बटन के ऊपर क्लिक करूँगा तो हमारी स्टेट चेंज हो जाए और ये वाला फंक्शन चले, और जब ये वाला फंक्शन चलेगा ये हमारी वैल्यू को आदिल से क्या कर देगा, कुमार कर देगा। तो मतलब अब इस फंक्शन को मुझे कॉल करना है इस बटन के ऊपर। किस तरह से कॉल करेंगे, यहाँ पे देखो सबसे पहले ऑन क्लिक, ठीक है, सबसे पहले यहाँ पे ऑन क्लिक आएगा और फिर यहाँ पे मैं कर्ली ब्रैकेट ऑन करूँगा, ठीक है। और ऑन क्लिक के बाद यहाँ पे देखो मैं इसको कहता हूँ दिस डॉट, और हमारा ये जो मेथड है, फंक्शन है, जिसका क्या नाम रखा था हमने, हैंडल इवेंट, इसको मैं यहाँ पे कॉल कर लूँगा, सही है। तो देखो लास्ट लेक्चर के अंदर जब हमने eventhandling पढ़ी थी तो मैंने आपको बताया था कि जब भी आप किसी फंक्शन को कॉल करोगे इस तरह से कॉल करोगे ऑन क्लिक के ऊपर। मतलब मैं कह रहा हूं कि जैसे ही मैं इस बटन के ऊपर क्लिक करूंगा तो ये वाला फंक्शन चलेगा, ये वाला, और ये वाला फंक्शन क्या करेगा, हमारी स्टेट को अपडेट कर देगा और अपडेट करके वैल्यू क्या सेट कर देगा, कुमार, ठीक है। लेकिन अभी आप रिजल्ट देखना, ये जो मैं काम अभी करना चाह रहा हूं ये होगा नहीं, ठीक है। पहले मैं आपको इसका रिजल्ट दिखाता हूं, इसको सेव करता हूं, ठीक है, और अब यहाँ पे आओ, ठीक है। तो यहाँ पे देखो मैं अपना कंसोल भी ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। राइट क्लिक करते हैं, इंस्पेक्ट पे जाते हैं और यहाँ पे देखो आपको कंसोल नजर आ रहा है, मैं कंसोल के ऊपर क्लिक करता हूँ, ठीक है। ये देखो अभी मैंने बटन के ऊपर क्लिक नहीं किया, लेकिन देखो जैसे ही मैं बटन के ऊपर क्लिक करता हूं, ये देखो नीचे कंसोल में देखो एरर आ रहा है। और एक चीज नोटिस करो, हमारी स्टेट अपडेट नहीं हुई, मतलब आदिल की जगह कुमार नहीं आया। क्यों नहीं आया, उसकी वजह क्या है, उसकी वजह यहां पे देखो कंसोल में आ जाओ, देखो एरर पढ़ो क्या कह रहा है, यहाँ पे देखो पहली लाइन में क्या कह रहा है, can not read properties of undefined. अब ये अनडिफाइंड का क्या मतलब है भाई, देखो कॉन्सेप्ट समझना। ये अनडिफाइंड पता है किसकी बात कर रहा है? ये अनडिफाइंड बात कर रहा है हमारे इस दिस कीवर्ड की। इस दिस कीवर्ड को कह रहा है कि ये अनडिफाइंड है और ये अनडिफाइंड है, यही वजह है कि मैं दिस के साथ ये जो सेट स्टेट का फंक्शन यूज कर रहा हूं ये भी एक्सेस नहीं हो रहा। मतलब हमारी react ऐप को दिस नहीं मिल रहा, दिस उसको अनडिफाइंड मिल रहा है। ठीक है, देखो अगर मैं यहाँ पे आऊं और ये देखो ये दिस डॉट स्टेट मैं यहाँ से हटाता हूँ, मैं इसको कमेंट करता हूँ और मैं कहता हूँ जो हैंडल इवेंट है ना इसके अंदर यहाँ पे देखो मैं कंसोल डॉट लॉग करवाता हूँ, सही है, कंसोल डॉट लॉग करवा के आपको एक चीज़ दिखाता हूँ। देखो इसके अंदर मैं यहाँ पे कहता हूँ फॉर एग्जाम्पल हेलो, और हेलो के साथ ये जो दिस कीवर्ड है ना मैं इसको कॉल करता हूँ। मतलब मैंने क्या बताया कि अभी मैं दिस को एक्सेस नहीं कर पा रहा, क्यों? क्योंकि दिस हमारे पास अनडिफाइंड आ रहा है। मतलब देखो जैसे ही मैं ऑन क्लिक के ऊपर क्लिक करूंगा तो ये हैंडल इवेंट चलेगा, सही है, और जब हैंडल इवेंट चलेगा तो ये वाली लाइन एग्जीक्यूट होगी। तो जब ये वाली लाइन एग्जीक्यूट होगी तब क्या होगा, आप रिजल्ट देखना। देखो मैं इसको सेव करता हूँ, मैं यहाँ पे आता हूँ, सबसे पहले मैं एक दफ़ा रिफ्रेश कर देता हूँ ताकि कंसोल हमारा क्लियर हो जाए, सही है। और अब देखो अब मैं इस बटन के ऊपर क्लिक करता हूँ, जैसे ही क्लिक किया तो यहाँ पे देखो, मतलब आप एक चीज नोटिस करो, हमारा ये वाला इवेंट चल रहा है, हैंडल इवेंट हैंडलर चल रहा है और इसके अंदर देखो हेलो भी प्रिंट हो रहा है, लेकिन वो जो दिस कीवर्ड था वो हमें क्या रिटर्न कर रहा है, अनडिफाइंड। मतलब यहां पे देखो हैंडल इवेंट चला, कंसोल डॉट लॉग के अंदर क्या प्रिंट हो रहा है, हेलो प्रिंट हो रहा है, लेकिन हमारे पास ये दिस एक्सेस नहीं हो रहा। दिस की जगह पे क्या आ रहा है, दिस की जगह पे अनडिफाइंड आ रहा है। तो इसको, इस चीज को सेट करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, देखो मैं ये वाला पोर्शन यहां से कमेंट करता हूं और ये जो दिस डॉट सेट स्टेट था इसको मैं अनकमेंट कर लेता हूं, ठीक है। तो मतलब अब मुझे क्या करना है, अपने इस ऑन क्लिक को बाइंड करना है किसके साथ, हैंडल इवेंट के साथ और दिस कीवर्ड के साथ। तो किस तरह से बाइंड करते हैं, यहाँ पे आ जाओ, ये जो सुपर कीवर्ड है इसके बाद मैं यहाँ पे आता हूँ, मैं यहाँ पे कहता हूँ दिस डॉट, तो यहाँ पे देखो ये जो मैंने अपना इवेंट हैंडलर बनाया था जिसका मैंने नाम क्या रखा था, हैंडल इवेंट, ठीक है, मैं इसको यहाँ पे कॉल करता हूँ और यहाँ पे देखो मैं कहता हूँ दिस डॉट और उसके बाद दोबारा मैं यहाँ पे हैंडल इवेंट, और अब मैं इसके साथ एक मेथड यूज करता हूँ बाइंड का, और इस बाइंड मेथड के अंदर मैं पास कर देता हूं अपना दिस कीवर्ड। मतलब देखो ये लाइन लिखने से क्या होगा, ये लाइन लिखने से ये होगा कि ये जो मेरा ऑन क्लिक पे ये जो इवेंट फायर हो रहा है हैंडल इवेंट, ये हमारे इस इवेंट हैंडलर के साथ बाइंड हो जाएगा। मतलब आप समझ लो पहले हमें दिस एक्सेस नहीं हो रहा था ना, और दिस एक्सेस नहीं हो रहा था तो ये सेट स्टेट का फंक्शन भी नहीं चल रहा था, लेकिन आप समझ लो कि मैंने अपनी react ऐप को बता दिया कि भाई यहाँ पे मैं दिस कीवर्ड को इस फंक्शन के साथ बाइंड कर रहा हूँ। कौन से फंक्शन के साथ, हैंडल इवेंट के साथ बाइंड कर रहा हूँ। तो जब हैंडल इवेंट के साथ मैं बाइंड करूंगा इसका मतलब अब मैं अपने हैंडल इवेंट के अंदर ये दिस कीवर्ड यूज कर सकता हूँ और दिस कीवर्ड यूज कर सकता हूँ, इसका मतलब अब मैं उसकी स्टेट को भी अपडेट कर सकता हूँ। तो मतलब अब क्या होगा, अब जैसे ही मैं बटन पे क्लिक करूंगा, बटन पे क्लिक करूंगा तो हमारा ये हैंडल इवेंट चलेगा और चूंकि दिस सपोर्ट हो गया है, मतलब दिस हमारे पास आ चुका है, तो अब हमारी स्टेट भी अपडेट हो जाएगी। ठीक है, तो इसको सेव करता हूं और इसका रिजल्ट मैं आपको दिखाता हूं। ठीक है, ब्राउजर पे आते हैं, ठीक है, और एक दफा रिफ्रेश कर लेता हूं ताकि कंसोल हमारे पास क्लियर हो जाए। अब देखो अभी क्या नजर आ रहा है आपको, आदिल नजर आ रहा है, लेकिन अब मैं जैसे ही क्लिक बटन पे क्लिक करता हूं तो ये देखो स्टेट अपडेट हो गई और हमारे पास रिजल्ट क्या आ रहा है, कुमार। समझ आया आपको? मतलब देखो जब भी आप ऑन क्लिक के ऊपर या कोई भी इवेंट हो उसके साथ अपने इवेंट हैंडलर को अगर आप बाइंड करना चाह रहे हो तो आपको अपने कंस्ट्रक्टर में ये वाली लाइन लिखनी पड़ेगी अपने इवेंट हैंडलर के साथ। मतलब मेरे इवेंट हैंडलर का क्या नाम है, हैंडल इवेंट, तो तभी मैंने यहाँ पे हैंडल इवेंट पास किया है, लेकिन हो सकता है आपके इवेंट हैंडलर का नाम कुछ और हो, यहाँ पे आपने उसको पास करना है। सही है। और यहाँ पे देखो, यहाँ पे ये जो मैंने हैंडल इवेंट बनाया था इसके अंदर तो अभी मैं अपनी स्टेट को अपडेट कर रहा हूँ ना, अगर मैं इसको कमेंट करता हूँ और मैं अपनी इस लाइन को अनकमेंट करता हूँ, ठीक है, जिसके अंदर मैं सिर्फ दिस कीवर्ड को देखना चाह रहा था कि ये जो ऑब्जेक्ट रिटर्न करता है उसमें क्या इंफॉर्मेशन है, तो वो मैं आपको दिखाता हूँ। ठीक है, इसको सेव करते हैं, ब्राउजर पे आते हैं और अब यहाँ पे देखो मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो जैसे ही क्लिक करूंगा यहाँ पे देखो पहले हेलो प्रिंट हो रहा है और फिर यहाँ पे देखो बाइंडिंग इवेंट, मतलब ये देखो ये एक ऑब्जेक्ट रिटर्न कर रहा है, देख रहे हो दिस बेसिकली क्या कर रहा है, एक ऑब्जेक्ट रिटर्न कर रहा है। लेकिन जब मैंने दिस को बाइंड नहीं किया था तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ था, यहाँ पे अनडिफाइंड लिखा हुआ था। देख रहे हो ये सारी इंफॉर्मेशन आपको बता रहा है कि भाई दिस के अंदर क्या क्या इंफॉर्मेशन मौजूद है। सही है। तो ये जो बेसिकली कॉन्सेप्ट है बाइंड करने वाला, ये javascript का कॉन्सेप्ट है। मतलब आप यहाँ पे ये नहीं समझना कि react के अंदर ये मसला है, मतलब ये लाइन हमें react के अंदर लिखनी पड़ रही है। ठीक है, आप ये नहीं समझना क्योंकि ये जो इशू है, ये जो कॉन्सेप्ट है, ये javascript में से आ रहा है। भाई देखो अब मैं आपको बताता हूं, यहाँ पे देखो ये मैंने आपको पहला तरीका बताया ना कि किस तरह से आप अपने इवेंट हैंडलर को बाइंड कर सकते हो। अब मैं आपको एक दूसरा तरीका बताता हूं, ठीक है, मतलब टोटल तीन तरीके हैं। अभी ये वाला जो तरीका है ये पहला तरीका है जिसके अंदर आप क्या करते हो, ये वाली लाइन लिखते हो अपने कंस्ट्रक्टर के अंदर। अब मैं आपको दूसरा तरीका बताता हूँ, ठीक है। तो दूसरा तरीका बताने से पहले ये वाली जो लाइन है सेट स्टेट, इसको मैं अनकमेंट करता हूँ और इस लाइन को मैं कमेंट कर देता हूं, ठीक है। अब आगे चलते हैं, कुछ थ्योरी की बात करते हैं और उसके बाद मैं आपको दूसरा और तीसरा तरीका बताता हूं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो बाइंडिंग इवेंट हैंडलर्स, देखो पहला point, in React JS we need to bind events so that the this keyword would not return an undefined। मतलब देखो यहाँ पे क्या कह रहा है, React JS के अंदर ना हमें इवेंट्स को बाइंड करना पड़ता है इवेंट हैंडलर के साथ, ठीक है। तो जब हम बाइंड कर देते हैं ना तो तब क्या होता है, हमारा जो दिस कीवर्ड होता है वो हमें अनडिफाइंड रिटर्न नहीं करता। मतलब अगर आप चाह रहे हो कि भाई आपको इवेंट हैंडलर्स को बाइंड करना है तो आपको लाजमी अपने दिस कीवर्ड को बाइंड करना पड़ेगा, ठीक है। फिर आगे चलते हैं, अब यहाँ पे देखो binding event handler in render method, मतलब देखो मैंने आपको बताया था ना कि इवेंट हैंडलर को बाइंड करने के तीन तरीके हैं। पहला तरीका मैंने आपको यहाँ पे बताया जिसके अंदर हम अपने कंस्ट्रक्टर के अंदर ये वाली लाइन लिख रहे थे अपने इवेंट हैंडलर के साथ, और इसके अंदर दिस को बाइंड करवा रहे थे। अब मैं आपको दूसरा बताता हूँ। दूसरा तरीका क्या है, binding event handler in render method. इसके अंदर हमें क्या करना है, देखो we can bind the handler when it is called in the render method using bind method. मतलब देखो भाई अभी क्या हो रहा है, अभी जब हमारा कंस्ट्रक्टर चल रहा था ना उसी वक्त मैंने अपनी इस लाइन को कॉल करवाया हुआ था, लेकिन मैं चाह रहा हूं कि भाई मुझे इसको कंस्ट्रक्टर पे कॉल नहीं करना, बल्कि मुझे इसको वहीं पे कॉल करना है जहां पे मैं अपने ऑन क्लिक इवेंट को कॉल कर रहा हूं। सही है, तो उसके लिए मैं क्या करूंगा, यहाँ पे देखो यही बता रहा है कि भाई मुझे कंस्ट्रक्टर में नहीं बल्कि अपने रेंडर मेथड के अंदर इसको कॉल करना है। किस तरह से, यहाँ पे देखो ये रेंडर मेथड है ना, अब इसके अंदर यहाँ पे मैं क्या लिखूंगा, यहाँ पे देखो सेकंड पॉइंट देखो, बटन के अंदर आपने क्या लिखना है, पहले ऑन क्लिक और फिर उसके बाद देखो this dot click handler. Click handler मतलब जो आपका इवेंट हैंडलर है उसका नाम, और फिर बाइंड का मेथड, और उसके बाद आपने उस मेथड के अंदर क्या पास कर देना है, दिस। तो मतलब ये लाइन लिखने से भी क्या होगा, आपका जो इवेंट हैंडलर है वो बाइंड हो जाएगा। किस तरह से, यहाँ पे देखो ये वाली जो लाइन है ना, ये वाली लाइन, ठीक है, इसको मैं यहाँ से कंस्ट्रक्टर में से कमेंट करता हूँ, ठीक है, मैं इस, मैंने इसको कमेंट कर दिया। और अब यहाँ पे देखो, अब ये वाली जो लाइन है ना बटन की, इसको भी मैं कमेंट करता हूँ, कॉपी करता हूँ, और यहाँ पे देखो दोबारा मैं इसको पेस्ट करता हूँ, ठीक है। और अब मैं इसके अंदर ये वाली लाइन लिखता हूँ जो मैंने अभी आपको यहाँ पे बताई, ठीक है। देखो this dot handle event, handle event कौन सा इवेंट हैंडलर है, ये वाला जिसके अंदर मैं अपनी स्टेट को अपडेट कर रहा हूँ। और उसके बाद यहाँ पे देखो, यहाँ पे मैं कहता हूँ डॉट बाइंड, और इसके अंदर मैं क्या काम कर दूंगा, इसके अंदर मैं दिस को बाइंड कर दूंगा। मतलब देखो पहले हम क्या कर रहे थे, पहले हम ये वाला काम अपने कंस्ट्रक्टर में कर रहे थे। अब आप समझ लो, अब मैं ये वाला काम अपने बटन के ऊपर कर रहा हूं। लेकिन इससे पता है क्या होगा कि जब जब आप बटन पे क्लिक करोगे ना, तब तब आपका ये जो इवेंट हैंडलर है वो बाइंड होगा। मतलब कंस्ट्रक्टर में क्या हो रहा था कि जैसे ही हमारे पास ये कंस्ट्रक्टर चलता है उसी वक्त वो बाइंड हो जाता है, मतलब आपको बार बार बाइंड करने की जरूरत नहीं पड़ती। लेकिन यहाँ पे देखो ये जो बटन है, मैं इस बटन पे जब जब क्लिक करूंगा तब तब ये इवेंट हैंडलर हमारा बाइंड होगा, ठीक है। तो ये पॉइंट आपने याद रखना है, बाकी काम सेम होगा, ठीक है। देखो मैं इसको सेव करता हूँ, ब्राउजर में आता हूँ, और अभी देखो यहाँ पे मैं इसको रिफ्रेश भी कर लेता हूँ, ठीक है। कंसोल रिफ्रेश हो गया, और अब देखो मैं इस बटन के ऊपर क्लिक करता हूँ तो ये देखो स्टेट अपडेट हो गई, कुमार हो गया। इसका मतलब इस तरह से भी मैं क्या कर सकता हूँ, अपना जो इवेंट हैंडलर है उसको बाइंड कर सकता हूँ। मतलब ये दूसरा तरीका है, ठीक है। फिर आगे चलते हैं।
अब यहाँ पे देखो binding event handler in the constructor, ये तो मैंने आपको करके दिखा दिया, ये पहला तरीका मैंने आपको बताया था। देखो इसके अंदर क्या बता रहा है, in this approach we are going to bind the event handler inside the constructor. This is also the approach that is mentioned in React JS documentation. मतलब देखो यहाँ पे कह रहा है कि भाई आप अपने इवेंट हैंडलर को कंस्ट्रक्टर के अंदर बाइंड करते हो, और React js भी इसको रिकमेंड करता है। मतलब कंस्ट्रक्टर के थ्रू जब आप इवेंट हैंडलर को बाइंड करते हो, यही कॉन्सेप्ट React js की डॉक्यूमेंटेशन में भी बताया हुआ है। मतलब इसी अप्रोच को यूज करने का React js भी हमें बता रहा है। कौन सी अप्रोच? ये जो मैंने आपको यहाँ पे दिखाई थी, जिसके अंदर अपने कंस्ट्रक्टर के अंदर यहाँ पे देखो मैं ये वाली लाइन लिख रहा था, सही है। लेकिन ये तरीका भी है और ये वाला तरीका भी है जो अभी मैंने आपको बताया, ठीक है। अब यहाँ पे देखो सेकंड पॉइंट, देखो क्या कह रहा है, this has performance benefits as the events aren't binding every time the method is called. मतलब देखो यहाँ पे कह रहा है अगर आप ये वाली अप्रोच यूज करते हो ना कि कंस्ट्रक्टर के अंदर अपने इवेंट हैंडलर को बाइंड करते हो तो इससे परफॉर्मेंस अच्छी होती है। मतलब ये कह रहा है कि भाई अगर आप ये वाला काम करते हो ना, कौन सा वाला, ये जो हमने कंस्ट्रक्टर में किया था, अगर आप ये वाला काम करते हो तो ये परफॉर्मेंस के लिए अच्छा है। क्यों अच्छा है? क्योंकि देखो ये वाला जो मैंने काम किया है ना अपने बटन पे, ठीक है, इस केस में क्या होगा कि जब जब मैं अपने बटन के ऊपर क्लिक करूंगा तब तब वो बाइंड किया जाएगा बिल्कुल नए सिरे से। मतलब आपने एक दफा बटन पे क्लिक किया तो एक दफा बाइंड हुआ और उसके बाद खत्म हो गया, फिर आपने दूसरी दफा बटन पे क्लिक किया तो ये दूसरी दफा दोबारा से बाइंड किया जाएगा। इसी तरह ये हर बटन क्लिक पे बार बार बाइंड किया जाएगा। लेकिन अगर आप कंस्ट्रक्टर में करते हो ये काम तो यहाँ पे ऐसा नहीं होगा, यहाँ पे एक ही दफा बाइंड होगा और फिर आप जितनी दफा भी बटन पे क्लिक करते जाओ, ठीक है। तो ये इसका एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब आ जाओ आगे नेक्स्ट पॉइंट पे। यहाँ पे देखो अब बात कर रहा है binding event handler using arrow function. मतलब देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। मतलब देखो भाई मैं चाह रहा हूं कि मुझे बाइंड का मेथड यूज ही नहीं करना, ना मुझे अपने बटन के अंदर यूज करना है ना कंस्ट्रक्टर के अंदर यूज करना है, तो तब मैं यूज कर सकता हूं एरो फंक्शन। क्योंकि भाई ये देखो ये जो मैंने अभी फंक्शन बनाया था ना, कौन सा हैंडल इवेंट, ये हमारी क्लास का रेगुलर फंक्शन है, ये एरो फंक्शन नहीं है। लेकिन यहाँ पे कह रहा है कि अगर मैं एरो फंक्शन यूज करता हूं ना तो एरो फंक्शन के अंदर बाय डिफॉल्ट हमें दिस कीवर्ड एक्सेसिबल होता है, मतलब हमें दिस को बाइंड करने की जरूरत नहीं पड़ती। तो इसका मतलब अगर एरो फंक्शन होता है तो एरो फंक्शन के केस में मुझे अपने दिस को बाइंड करने की जरूरत नहीं है, वो पहले से बाइंड हुआ हुआ होता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो मैं क्या करता हूँ, देखो इस पोर्शन को मैं कमेंट करता हूँ, ठीक है, इसको मैं कमेंट करता हूँ और दोबारा मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ यहाँ पे। लेकिन ये रेगुलर फंक्शन है ना, अब मैं इसको बनाता हूँ अपना एरो फंक्शन। किस तरह से, यहाँ पे देखो, यहाँ पे मैं is equal लगाता हूँ, पेरेंथीसिस, और पेरेंथीसिस के बाद यहाँ पे मैंने ये एरो लगा दिया, ठीक है। तो बस इतना सा काम किया, यहाँ पे क्या हो गया, ये मेरा एरो फंक्शन बन गया। और यहाँ पे देखो मैं एरो फंक्शन को कॉल करता हूँ, ये वाला जो बटन है इसको मैं कॉपी भी कर लेता हूँ, कमेंट भी कर लेता हूँ, और यहाँ पे आके मैं इसको ऊपर पेस्ट करता हूँ, ठीक है। और अब यहाँ पे देखो मैं क्या करता हूँ, अब मैं यहाँ पे सिंपल इस तरह से दिस डॉट हैंडल इवेंट, ठीक है, सही है। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे अब ये जो हैंडल इवेंट है ये रेगुलर फंक्शन नहीं है, बल्कि ये हमारे पास एरो फंक्शन है, ठीक है। तो अब इसको सेव करते हैं और इसका रिजल्ट मैं आपको दिखाता हूँ ब्राउजर पे। ठीक है, यहाँ पे आते हैं, इसको मैं एक दफ़ा रिफ्रेश कर लेता हूँ कंसोल को। और अब यहाँ पे देखो आदिल के नीचे जो क्लिक बटन है इसके ऊपर मैं क्लिक करता हूँ। जैसे ही क्लिक किया, ये देखो आदिल से क्या हो गया आपके पास कुमार, ठीक है। तो समझ में आया आपको ये कॉन्सेप्ट, ठीक है। फिर यहाँ पे आ जाओ और यहाँ पे एक और तरीका है, चलो मैं आपको चौथा तरीका भी बता रहा हूँ। चौथे तरीके में क्या होगा, देखो मैं ये जो एरो फंक्शन है इसको मैं कमेंट कर लेता हूँ। ये जो मेरा रेगुलर फंक्शन है ना, मैं इसी को अनकमेंट करता हूँ, सही है। ये मेरा अब क्या है, रेगुलर फंक्शन है, लेकिन अब मैं इसको कॉल कैसे करूंगा देखना। देखो मैं ये वाला बटन यहाँ से कॉपी करता हूँ, कमेंट करता हूँ और यहाँ पे आके मैं इसको नीचे पेस्ट करता हूँ, ठीक है। और अब यहाँ पे देखना मैं इसको कॉल कैसे करूंगा। ये देखो मैं इसको कॉल करूंगा एरो फंक्शन की तरह, मतलब देखो यहाँ पे ये आ गया पेरेंथीसिस, उसके बाद ये आ गया आपके पास एरो आ गया, और उसके बाद अब मैं यहाँ पे कहता हूँ दिस डॉट, ठीक है, और उसके बाद ये हैंडल इवेंट, और इसके साथ मैं लगा दूंगा पेरेंथीसिस। मतलब देखो नॉर्मली हम पेरेंथीसिस नहीं लगाते, लेकिन यहाँ पे देखो ये जो मेरा रेगुलर फंक्शन है ना, ये देखो ये मेरा रेगुलर फंक्शन है, ये एरो फंक्शन नहीं है, लेकिन मैं इसको कॉल कर रहा हूँ। मैं इसको कॉल किस तरह से कर रहा हूँ, एक एरो फंक्शन बना के, समझ रहे हो। मतलब ये जो एरो फंक्शन है ये किसके साथ बाइंड हुआ हुआ है, ये हमारे रेगुलर फंक्शन के साथ बाइंड हुआ हुआ है, ठीक है। तो इस केस में भी क्या होगा, इस केस में भी आपका ये इवेंट binding हो जाएगी, ठीक है। तो देखो इसको सेव करता हूँ और आपको रिजल्ट दिखाता हूँ, सही है। यहाँ पे आके एक दफ़ा इसको रिफ्रेश कर देते हैं और अब देखो, अब मैं अपने बटन के ऊपर क्लिक करता हूँ तो ये देखो अब भी आपके पास कुमार प्रिंट हो रहा है, मतलब स्टेट अपडेट हो रही है, सही है। कॉन्सेप्ट समझ में आया आपको, ठीक है। तो यहाँ पे यही पॉइंट बता रहा था, this is probably the best way to bind events and still pass in parameters to the event handlers easily. मतलब देखो यहाँ पे कह रहा है कि भाई ये भी एक बेस्ट तरीका है कि आप अपने इवेंट हैंडलर को बाइंड कर सकते हो। और लास्ट क्लास में जब हमने eventhandling पढ़ी थी तो मैंने आपको बताया था कि जब हम एरो फंक्शन को यूज करके eventhandling करते हैं तो हम एरो फंक्शंस के अंदर पैरामीटर्स भी पास कर सकते हैं, मतलब अपने Event Handlers को पैरामीटर्स भी पास कर सकते हैं। ये हमने अपने प्रीवियस लेक्चर के अंदर देखा था। फिर देखो second point, by using this way you don't need to bind this keyword. देखो वही बात कर रहा है, अगर आप एरो फंक्शन का कॉन्सेप्ट यूज करते हो तब आपको ना तो बाइंड मेथड यूज करने की जरूरत है, ना ही बाइंड के अंदर आपको दिस कीवर्ड का रेफरेंस पास करने की जरूरत है। तो ये भी एक बेस्ट तरीका है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो Binding Event Handlers के बारे में बता रहा है कि react के अंदर ये क्या होता है। देखो यहाँ पे क्या कह रहा है, event binding tells the browser that this function should be called whenever this event is triggered, or in other words whenever the event is triggered the function which is bind with the event should be called.
फिर देखो second point, bind creates a new function that will have this set to the first parameter pass to the bind। मतलब देखो bind मेथड क्या करता है, एक नया फंक्शन बनाता है और bind के अंदर आपको पहले पैरामीटर में क्या पास करना पड़ता है, this keyword पास करना पड़ता है। क्योंकि अगर आप bind मेथड के अंदर this पास नहीं करोगे तो आपका जो इवेंट हैंडलर है वो बाइंड नहीं होगा, और बाइंड नहीं होगा तो आपका इवेंट हैंडलर कभी भी एग्जीक्यूट नहीं होगा। तो इसलिए ये चीज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और याद रखना ये जो कॉन्सेप्ट है ना, ये हमारे पास सिर्फ क्लास कंपोनेंट के अंदर यूज किया जाता है। तो ये था आज का हमारा पार्ट नंबर 19 जिसके अंदर हमने Event Handlers को बाइंड करने की बात की। अगर कोई भी इशू होता है, कोई भी मसला होता है तो कमेंट में मुझसे ज़रूर पूछना। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो अगर आपको मेरा ये लेक्चर समझ में आया है तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मुझे अपनी दुआ में याद रखिए। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।